H.P. Partners presents करते हैं कि ज्यादा पानी पीना क्यों जरूरी है नमबर एक शरीर में द्रव का संतूलन शरीर में द्रव का संतूलन हमारे शरीर के करीब साथ प्रतिसत हिस्से में पानी ही भरा है तो पानी पीने से शरीर में पानी की मातरा परियाप्त बनी रहती है जिससे सरीर का तापमा संतुलित रहता है और साथ ही साथ पाचिन क्रिया भी अच्छी रहती है पानी आपके सरीर को फोसर भी प्रदान करता है दूसरा कैलरी कंट्रोल कैलरी कंट्रोल अगर वजन कम परना है तो पानी पीना सबसे बड़ी दवाई है पानी पीने से आपको भूख कम लगेगी जिससे आपकी कैलरी बहुत हाद तक कंट्रूल रहेगी और पेट भी आपका साप रहेगा तिसरा मांग स्पेसियों के लिए ज़रूरी है आप दिन भर भाग दोड करते हैं या जीम करते हैं तो आपके सरीर में काफी पसीना निकलता रहता है जिससे आपके सरीर में पानी की कमी हो सकती है जिन भर पसीने के रूप में आपके सरीर में पानी निकलता रहता है उस कमी को पूरा करने के लिए पानी पीना बहुत ज़रूरी है चोटा चेहरे पर निखार आता है अगर आपके चेहरे पर काफ़ी फूंसी फोड़े आज़ी हो तो डॉक्टर खुब पानी पीने की सला देता है पानी पीने से चेहरे के रंग में निखार आता है और फूंसी वगरे खत्म हो जाती है शरिर में कुछ टॉक्षिं की वज़े से चेहरे पर एक काले निशान आते हैं पानी ऐसे टॉक्षिं को निकाल přेता है और आपके चेहरों को विलाफ पन देता है 5. किद्णी सही से काम करती है हर दिन हमारी दो किद्णी करीब 120-150 फैमाना कुन को साप करती है इसके साथ यूरिन और ब्लड वेस्ट को भी फिल्टर करती है किर्णी को इस काम के लिए परियात मात्रा में पानी मिलना बहर जरूरी है क्योंकि पानी नहीं होगा तो आपका वेस्ट किर्णी में ही जम जाएगा जिससे किर्णी में पत्री होने का खत्रा बढ़ जाता है शत्मा, सरीर को नई उठ्जा मिलती है जब कभी आप कोई काम करके ठक जाते हो या कहीं दूर से चल कर आ रहे हो तो सबसे ज़्यादा पानी पीने की इच्छा लगता है क्योंकि शरीर को रिस्प्रेज करता है और ठकान दूर करता है इस तरब पानी आपकी क्रियात्मक्ता क्रियेटिविटी को बढ़ा देता है सात्मा आखों के लिए लाबकारी आखों के लिए लाबकारी बदलते मौसम में कई बार आखों और तोचा पर रुखा पन महसूस होता है आखों में ड्राइनेस या रुखा पन कई बार कम सोने से भी होने लगता है लेकिन अगर आप ज़्यादा पानी पिए तो पानी आक और तोचा को नमी प्रदान करता है जिससे रुखापन नहीं आएगा आत्मा दर्द निवारक दर्द निवारक काफी लोगों को हड़ी के जोड़ों और माल स्वेश्यों में दर्द रहता है जब जोड़ों के बिश द्रव की माता घड़ जाती है तो जोड़ों में दर्द की सिकायत होने लगती है ऐसे देख्यों को तो पानी पीना अमृत के समान है अगर आप भरपूर पानी पीते हैं तो जोड़ों में कभी दर्द नहीं हो सकता इसके साथ ही साथ अगर आप सुबह उठकर बीना कुछ खाए खोग पानी पिए तो ऐसा करना ना सिर्फ आपके पेट को काफी साप रखेगा बलकि आपकी उम्र को भी बहाएगा और रोजाना ऐसा करने से आप तो जो ताजा महसूस करेंगे एक स्वस इंसान को दिन में 12-15 गिलास पानी जरूर पीना चाहिए मित्रो इस वीडियो के माध्यम से ये बताने की कोशिस की गई है कि पानी पीना हमारे लिए कितना जरूरी है और हाँ एक सवल और क्रिप्या पानी बरबाद ना करें कहीं अगर खुला नाल देखने तो उसे बंद कर दें क्योंकि आपका थोड़ा सा प्रयास किसी का जीवन बचा सकता है क्योंकि चल ही जीवन है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो क्रिप्या नीचे दिये गए एच पी पार्टनर्स बटन पर क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज क्लिक अन दे बिलो बटन और सब्सक्राइब दे चैनल थांक यू फर वाचिंग